नमस्कार, Chanakya IAS Academy के संपादकीय विश्लेषण में आपका स्वागत है। चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं इस प्रश्न के साथ। प्रश्न है कि देश को केवल खाद्य सुरक्षा की नहीं बल्कि पोषण युक्त खाद्य सुरक्षा की आवश्यकता है। कथन की समीक्षा करें। और यह जो प्रश्न आपसे पूछा गया है यह संबंधित है आज के संपादकीय से। आज तीन संपादकीय को शामिल किया गया है और तीनों के तीनों संपादकीय gs paper थर्ड में शामिल विषय इकोनॉमिक एंड सोशल डेवलपमेंट के दृष्टिकोण से महत्वपूर्ण है। इसमें पहला संपादकीय जिसका शीर्षक है An incomplete solution, इसे लिया गया है हिंदू न्यूज़पेपर से। दूसरा संपादकीय जिसका शीर्षक है no great escape, इसे भी लिया गया है हिंदू न्यूज़पेपर से। और तीसरा संपादकीय जिसका शीर्षक है tinkering एट margin, इसे लिया गया है इंडियन एक्सप्रेस से। तो चलिए एक एक कर इन संपादकीय को विस्तार पूर्वक देखते हैं, उस पर चर्चा करते हैं। लेकिन उससे पूर्व पिछले संपादकीय में जो प्रश्न पूछा गया था देखते हैं कि उसका सही जवाब क्या है। प्रश्न है कि निम्न में से किस रिपोर्ट को आईएमएफ द्वारा जारी किया जाता है? पहला ग्लोबल फाइनेंशियल स्टेबिलिटी रिपोर्ट, दूसरा वर्ल्ड इकोनॉमिक आउटलुक, तीसरा एनवायरमेंटल परफॉर्मेंस इंडेक्स, चौथा ग्लोबल कॉम्पिटिटिव इंडेक्स। तो इसका सही जवाब है विकल्प ए, मतलब पहला और दूसरा। यह जो एनवायरमेंटल परफॉर्मेंस इंडेक्स और ग्लोबल कॉम्पिटिटिव इंडेक्स है इसे जारी करती है वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम। चलिए अब हम बढ़ते हैं अपने पहले संपादकीय की ओर जिसका शीर्षक है An incomplete solution. इस संपादकीय का आधार है जीएसटी क्षतिपूर्ति। अब हमें यह पता है कि कोविड नाइनटीन महामारी के प्रसार को रोकने के लिए प्रारंभ में संपूर्ण देश में लॉकडाउन की घोषणा की गई थी। उसके बाद धीरे-धीरे लॉकडाउन के नियमों में ढील दी जा रही है, परंतु इन सबके बीच यह देखा गया कि आर्थिक क्रियाकलाप की गति धीमी हो गई है और आर्थिक क्रियाकलाप की गति के धीमे होने के कारण सरकार के जीएसटी संग्रह में कमी आई और वहीं जीएसटी लागू होने के बाद राज्यों के राजस्व संग्रह में जो कमी आ रही है उसकी भरपाई के लिए जिस जीएसटी क्षतिपूर्ति के प्रावधान को लाया गया था तो उस जीएसटी क्षतिपूर्ति से संबंधित राजस्व में भी कमी आई है। हमने 17 अक्टूबर के संपादकीय में GST, GST compensation, GST compensation fund पर चर्चा की है। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो अब चालू वित्त वर्ष मतलब कि 2020-21 में आखिर जीएसटी क्षतिपूर्ति राजस्व है कितनी, यह अनुमान लगाया गया कितना, 3 लाख करोड़ रुपए का।
और जीएसटी क्षतिपूर्ति के लिए जो जीएसटी कंपनसेशन सेस है उससे कितनी प्राप्ति का अनुमान है? पैंसठ हजार करोड़ रुपए का। तो मतलब यहां पर यह है कि तीन लाख करोड़ रुपए में से पैंसठ हजार करोड़ रुपए की प्राप्ति तो हो जाएगी, तो शेष कितना बचा? 2.35 लाख करोड़ रुपया। अब यह जो 2.35 लाख करोड़ रुपया है यह राज्यों को कैसे उपलब्ध हो, तो इसके लिए अगस्त महीने में जो जीएसटी काउंसिल की बैठक हुई थी उस बैठक में केंद्र ने राज्यों के समक्ष दो विकल्प रखे। देखिए क्या विकल्प है। पहला विकल्प, पहला विकल्प क्या था कि संतानवे हजार करोड़ रुपए राज्यों को स्पेशल विंडो के तहत प्रदान किया जाएगा और यह जो संतानवे हजार करोड़ रुपए है तो इससे संबंधित मूलधन और ब्याज, इसकी जो वापसी होगी या वापसी कैसे होगी, क्षतिपूर्ति उपकर के द्वारा। और इसके लिए क्षतिपूर्ति उपकर समय की जो अवधि जो 2022 है इसको बढ़ा दिया जाएगा। ठीक है, वही जो संतानवे हजार करोड़ रुपए राज्य प्राप्त करेंगे तो यह राज्यों के ऋण में शामिल नहीं होगा। अब यहां बात यह है कि दो लाख पैंतीस हजार करोड़ रुपए या 2.35 लाख करोड़ रुपए में से केवल संतानवे हजार करोड़ रुपए ही क्यों? वह इसलिए क्योंकि इसके बाद जो शेष राशि बचती है वह एक्ट ऑफ गॉड है। मतलब क्या? तो मतलब यहां पर यह है कि जो जीएसटी क्षतिपूर्ति का आकलन केंद्र के द्वारा किया गया तो वित्तीय वर्ष 2020-21 में केंद्र के द्वारा या आकलित राशि कितनी निकली? संतानवे हजार करोड़ रुपए की। ठीक है, अब जो शेष राशि दिख रही है वह शेष राशि कोरोना महामारी के कारण जो आर्थिक क्रियाकलाप प्रभावित हुए, ध्यान दीजिएगा, जो आर्थिक क्रियाकलाप प्रभावित हुए, तो यह जो आर्थिक क्रियाकलाप प्रभावित हुआ है वह केंद्र के स्तर पर भी हुआ है और राज्यों के भी स्तर पर हुआ है। तो जैसे केंद्र के राजस्व में कमी आई है कोरोना महामारी के कारण, वैसे ही राज्यों के राजस्व में भी कमी आई कोरोना महामारी के कारण। तो मतलब यहां पर यह है कि यह जो 2.35 लाख करोड़ रुपया है यह पूर्ण रूप से जीएसटी क्षतिपूर्ति राजस्व नहीं है। किसके अनुसार? केंद्र के अनुसार। वह राशि कितनी है? संतानवे हजार करोड़ रुपए। तो यहां हमने देख लिया संतानवे हजार करोड़ रुपए जो प्रथम विकल्प के रूप में प्रस्तुत किया गया था, तो यह किस आधार पर केंद्र के द्वारा दिया गया था। अब हम बात करते हैं दूसरे विकल्प की कि अगर 2.35 लाख करोड़ रुपया लेना है तो मतलब ये पूरा का पूरा हो गया। दूसरा विकल्प है कि अगर राज्यों को 2.35 लाख करोड़ रुपए क्षतिपूर्ति के रूप में चाहिए तो फिर राज्यों को बाजार से उधार के रूप में प्राप्त करना पड़ेगा। हां, इसमें से जो मूलधन है वह किसके द्वारा प्रदान किया जाएगा? केंद्र सरकार के द्वारा। मतलब यह जो ऋण है, ऋण पर जो मूलधन है वह कौन देगी? केंद्र सरकार देगी, जबकि उस पर ब्याज की अदायगी किसके द्वारा की जाएगी? राज्य के द्वारा की जाएगी। वहीं आगे देखिए कि अगर राज्य इस दूसरे विकल्प का चुनाव करते हैं तो फिर राज्य के लिए यह जो अतिरिक्त उधार का प्रावधान है, कितना? 0.5% ऑफ स्टेट जीडीपी, अनुच्छेद दो सौ तिरानवे के अंतर्गत, तो राज्य इस अतिरिक्त उधार के इस प्रावधान का उपयोग नहीं कर पाएंगे। क्लियर यहां पर? अब देखिए यहां पर क्या हुआ, इसके बाद क्या घटना, इसमें क्या प्रगति हुई, जरा वो देखिए। इसमें प्रगति यह हुई कि संतानवे हजार करोड़ रुपए का जो पहला विकल्प दिया गया था उसमें बाद में बढ़ोतरी होगी। वह कितनी होगी? 1.1 लाख करोड़ रुपए, लेकिन शर्तें यथावत ही रखी गई। ठीक है, और जीएसटी काउंसिल की जो बैठक हुई, उस जीएसटी काउंसिल की बैठक में केंद्र ने फिर वही शर्तें रखी, केवल राशि बढ़ा दी संतानवे हजार करोड़ रुपए से 1.1 लाख करोड़ रुपए। तो इस प्रथम विकल्प को 21 राज्यों के द्वारा चुना गया। क्लियर यहां पे? हाँ, लेकिन इसमें एक बात यह जोड़ी गई कि अतिरिक्त उधार का जो प्रावधान है, उस अतिरिक्त उधार के प्रावधान को भी ये प्रथम विकल्प चुनने वाले जो 21 राज्य हैं वह उसका प्रयोग कर सकते हैं। अब देखिए, अब इसमें क्या बात है कि प्रथम विकल्प पर तो केवल 21 राज्यों ने ही अपनी सहमति दी है, जबकि शेष राज्यों ने इस पर अपनी सहमति नहीं दी। तो इसका मतलब यहां पर यह है कि जीएसटी क्षतिपूर्ति से संबंधित जो गतिरोध है वह गतिरोध जारी रहे। तो अब इस गतिरोध को समाप्त करने के लिए केंद्र सरकार ने हाल ही में यह निर्णय लिया कि 1.1 लाख करोड़ रुपए यह जो क्षतिपूर्ति राशि है जीएसटी से संबंधित, इसे केंद्र सरकार उधार के रूप में स्वयं प्राप्त करेगी और इस राशि को राज्यों के मध्य वितरित करेगी। और यह जो उधार की राशि है उसे केंद्र सरकार कैसे वापस करेगी? तो जीएसटी कंपनसेशन सेस के द्वारा। और इसके लिए क्या किया गया है कि जो जीएसटी कंपनसेशन सेस की अवधि 2022 तक थी, तो इस अवधि को बढ़ाने का विचार किया गया है। केंद्र सरकार के द्वारा यह जो निर्णय लिया गया, इस निर्णय की सबने प्रशंसा की है। उसका कारण यहां पर यह है कि केंद्र सरकार जो यह उधार प्राप्त करेगी तो इससे केंद्र सरकार के राजकोषीय घाटे पर किसी प्रकार का कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा, क्योंकि केंद्र सरकार इस राशि को लोक लेखा के माध्यम से प्राप्त करेगी।
वहीं राज्यों के राजस्व की जो वर्तमान कमी है वह क्या हो जाएगी? वह पूरी हो जाएगी। उसके अलावा राज्यों को अतिरिक्त उधार जो 0.5% ऑफ स्टेट जीडीपी है, तो राज्य इस प्रावधान का भी उपयोग कर लेंगे। तो मतलब यहां पर यह है कि राज्यों के लिए अभी जो आवश्यक राजस्व की कमी है वह केंद्र सरकार के इस नए निर्णय के द्वारा क्या होगा, उसकी पूर्ति हो जाएगी। और आगे देखिए कि केंद्र और राज्य के बीच में जो विश्वास की कमी हुई थी, तो फिर विश्वास की नई बहाली भी यहां पर देखी जाएगी। परंतु संपादकीय क्या कह रहा है? संपादकीय यह कह रहा है कि यह जो समाधान है जिसे प्रस्तुत केंद्र सरकार के द्वारा किया गया, यह अपूर्ण है। वह क्यों? वह देखिए जरा। केंद्र सरकार ने जो नया निर्णय लिया है तो राज्य इस पर खुश नहीं है, क्योंकि राज्यों का यह कहना है कि केंद्र सरकार क्षतिपूर्ति से संबंधित जो पूरी राशि है उस पूरी राशि को राज्यों को वितरित करे उधार लेकर। और अगर केंद्र यह चाहती है कि क्षतिपूर्ति उपकर की सीमा को बढ़ाए, उसकी अवधि को बढ़ाए, तो वह बढ़ा सकती है, और केंद्र ने यह किया भी। और आगे देखिए कि अगर राज्य अतिरिक्त उधार, ध्यान दीजिएगा, जो अतिरिक्त उधार का प्रावधान है, तो उस अतिरिक्त उधार के प्रावधान पर अगर राज्य उधार को प्राप्त करते हैं तो फिर यह राज्य के स्तर पर ही कर्ज में वृद्धि होगी। मतलब यह कि जो राज्य के संसाधन है उस पर क्या होगा, उस राज्य के संसाधन पर अतिरिक्त भार पड़ेगा। और आगे देखिए कि इन सभी के बीच में आखिर जीएसटी परिषद की क्या प्रासंगिकता है, क्योंकि शुरुआत से ही केंद्र ने जीएसटी परिषद की जो भूमिका है, जो उसकी प्रकृति है, उसके विपरीत कार्य किया है, क्योंकि सारे निर्णय केंद्र के द्वारा लिए गए हैं और वह जो निर्णय है वो राज्यों पर थोपे गए हैं, और राज्य की भूमिका इन घटनाओं के बीच में काफी अस्पष्ट रही है। तो मामला यहां पर यह है कि क्षतिपूर्ति के मसले से निपटने के जो ढंग हैं, तो इस निपटने के ढंग ने निश्चित रूप से परिषद की स्थिति को चोट पहुंचाई है, मतलब जीएसटी परिषद की स्थिति को, और केंद्र और राज्यों के रिश्तों पर भी असर पड़ना तय है। आदर्श रूप में ऐसे सारे निर्णय जीएसटी परिषद में लेने चाहिए। तो इस संपादकीय में हमने जीएसटी परिषद से संबंधित जो महत्वपूर्ण मामले हैं, जो महत्वपूर्ण मसला है, उस पर हमने चर्चा की है। चलिए अब हम बढ़ते हैं अपने दूसरे संपादकीय की ओर। जो हमारा दूसरा संपादकीय है उसका शीर्षक है no great escape, और इस संपादकीय का आधार है वैश्विक भूखमरी सूचकांक 2020, जिसे हाल ही में जारी किया गया है। तो चलिए एक नजर हम डालते हैं वैश्विक भूखमरी सूचकांक या ग्लोबल हंगर इंडेक्स पर।
ग्लोबल हंगर इंडेक्स को सबसे पहले 2006 ईस्वी में जारी किया गया था और यह एक वार्षिक रिपोर्ट है जो वैश्विक, क्षेत्रीय और राष्ट्रीय स्तर पर व्यापक रूप से भुखमरी की स्थिति का मापन करती है। इसे संयुक्त रूप से कंसर्न वर्ल्ड वाइड जो आयरलैंड में स्थित है और वेल्ट हंगर हाइफ जर्मनी में जो स्थित है, इन दोनों संस्थानों के द्वारा संयुक्त रूप से जारी किया जाता है। और अंतर्राष्ट्रीय खाद्य नीति अनुसंधान संस्थान भी इसमें मदद करती है। ग्लोबल हंगर इंडेक्स के अंतर्गत जो स्कोर होते हैं उसका प्रसार होता है शून्य से सौ तक, जहां शून्य का अर्थ है अच्छा, मतलब शून्य भुखमरी की स्थिति, और सौ का अर्थ है सबसे खराब, मतलब चरम भुखमरी की स्थिति। और ग्लोबल हंगर इंडेक्स के अंतर्गत जो स्कोर तय किए जाते हैं उसके लिए चार संकेतकों का प्रयोग किया जाता है। देखिए चार संकेतक कौन कौन से हैं। पहला अल्पपोषित, मतलब अपर्याप्त कैलोरी लेना व्यक्तियों के द्वारा। दूसरा वेस्टिंग, इसका मतलब क्या है कि लंबाई की तुलना में वजन का कम होना। तीसरा स्टंटिंग, इसका अर्थ क्या है कि उम्र की तुलना में लंबाई का कम होना। और चौथा बाल मृत्यु, मतलब पांच वर्ष से कम जो आयु के बच्चे हैं उनमें मृत्यु की दर कितनी है। अगर हम ग्लोबल हंगर इंडेक्स 2020 की रिपोर्ट पर चर्चा करें तो इसके अनुसार वैश्विक स्तर पर तीन देश चाड, तिमोर लेस्ते और मेडागास्कर में भूखमरी का खतरनाक स्तर है और वैश्विक स्तर पर भूखमरी का स्तर क्या है, मध्यम। वहीं अगर हम भारत की बात करें तो 107 देशों में भारत का स्थान कितना है, चौरानवे, नाइन्टी फोर। वहीं 2019 में भारत की क्या स्थिति थी, 117 देशों में 102। और स्कोर कितना है भारत का, 27.2, जो भारत को गंभीर भूखमरी की श्रेणी में रखता है। वहीं भारत का प्रदर्शन ब्रिक्स में सबसे बुरा है और पड़ोसी देशों में पाकिस्तान, श्रीलंका, बांग्लादेश और नेपाल से भारत पीछे है। और अगर संकेतकों के आधार पर भारत का प्रदर्शन देखें तो अल्पपोषण, इसके अनुसार भारत की 14% आबादी अल्पपोषित है। स्टंटिंग में देखें क्या है कि पांच वर्ष से कम आयु के जो बच्चे हैं उसमें सैंतीस दशमलव चार प्रतिशत बच्चे स्टंटिंग के शिकार हैं। वहीं वेस्टिंग की अगर बात करें तो फिर पांच वर्ष से जो कम उम्र के बच्चे हैं उसमें से सत्रह पॉइंट चार प्रतिशत बच्चे वेस्टिंग के शिकार हैं। और बाल मृत्यु की अगर हम बात करें तो वो प्रतिशत कितना है पांच वर्ष से कम आयु वर्ग के बच्चों में, तीन पॉइंट सात प्रतिशत।
अब देखिए मामला क्या है। मामला यह है कि ग्लोबल हंगर इंडेक्स के द्वारा जो स्कोर जारी किए जाते हैं उस पर आरोप लगते हैं, और आरोप इस आधार पर लगते हैं कि यह जो स्कोर लिया जाता है उसी में कमियां हैं। क्यों? क्योंकि इसमें शामिल नहीं किया जाता है। क्या? जेनेटिक्स, मतलब आनुवांशिकी से संबंधित जो बीमारियां होती है, जो आनुवांशिकता होती है वह भी व्यक्ति या बच्चों पर हावी होता है, उसे शामिल नहीं किया जाता है। दूसरा, सामाजिक निर्धारक तत्व, वो क्या होता है कि जो व्यक्ति है वह किस वातावरण में उसका जन्म हुआ, किस वातावरण में उसका लालन पालन हुआ, किस वातावरण में वो व्यक्ति कार्य कर रहा है, ये जितने भी हैं निर्धारक तत्व, क्योंकि ये सभी जीवन गुणवत्ता के निर्धारक होते हैं। तो ये आरोप हमेशा लगा है जीएचआई के स्कोर पर। लेकिन अगर भारत के संदर्भ की हम बात करें तो राष्ट्रीय परिवार स्वास्थ्य सर्वे के चौथे चरण, मतलब 2015-16 में जो किया गया उसके अनुसार क्या प्रतिशत है स्टंटिंग और वेस्टिंग की? जरा देखिए, स्टंटिंग का क्या प्रतिशत है? 38%, और वेस्टिंग की क्या स्थिति है? 21%। तो मतलब यहां पर यह है कि जो हमारी राष्ट्रीय नीति बनाई गई है वह वास्तविकता से कोसों दूर है। मतलब यहां कि राष्ट्रीय नीति में पूर्ण पोषण जो महिलाओं और बच्चों के लिए विशेषकर हो, तो यह पूर्ण पोषण देने के लिए जो प्रतिबद्धता दिखाई जा रही है उसमें कमी है, और प्रतिबद्धता दिखे या जमीनी स्तर पर सही रूप से कार्य करे, इसके लिए राष्ट्रीय नीति में आमूलचूल परिवर्तन की आवश्यकता है। क्यों? इसलिए क्योंकि पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम, मतलब सार्वजनिक वितरण प्रणाली के अंतर्गत खाद्य विविधता का अभाव है और हमेशा से एक ही तरह के खाद्यों का वितरण किया गया है, और यह अपने आप में पोषण के रूप में एक अपर्याप्त कार्य है। और मौजूदा महामारी की इस स्थिति में यह जो कमियां हैं उन कमियों में और वृद्धि देखी जा रही है। उसका क्या कारण है? उसका कारण है कि खाद्य मुद्रा स्फीति में वृद्धि हो रही है, और खाद्य मुद्रा स्फीति में वृद्धि होने के कारण लोगों की जो आय घट रही है, लोगों, बहुत सारे लोगों का पेंशन बहुत कम है और बचत काफी कम है। तो क्या हो रहा है कि खाद्य के मूल्य में तेजी के आने के कारण लोगों के आय के कारण कम बचत और कम पेंशन के कारण उन पर दबाव पड़ रहा है। किस बात का? पोषण युक्त भोजन को प्राप्त करने का, मतलब उसमें दिक्कतें आ रही है। और जीएचआई तो खुद इस बात की पुष्टि कर रहा है कि जो वर्तमान खाद्य प्रणाली है, इस वर्तमान खाद्य प्रणाली के माध्यम से सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल नंबर 2 के शून्य भूख के लक्ष्य को प्राप्त नहीं किया जा सकता है।
वहीं अगर हम जीएचआई मतलब ग्लोबल हंगर इंडेक्स के लेटेस्ट डेटा की बात करें तो वह हमारा ध्यान इस ओर आकर्षित कर रहा है कि नेशनल फूड सिक्योरिटी एक्ट, हमें यह पता है कि नेशनल फूड सिक्योरिटी एक्ट 2013 इसके अंतर्गत देश की सड़सठ प्रतिशत आबादी को कवर किया गया है। तो यह जो नेशनल फूड सिक्योरिटी एक्ट है उसके अंतर्गत सही लाभान्वितों तक अभी तक खाद्यान्नों की पहुंच नहीं हुई है और इस दिशा में और कार्य करने की आवश्यकता है, क्योंकि नेशनल फूड सिक्योरिटी एक्ट का जो लक्ष्य है वह केवल भूख मिटाने का नहीं होना चाहिए, बल्कि खाद्य पदार्थों में वसा की उपस्थिति हो, खाद्य पदार्थों में प्रोटीन की उपस्थिति हो, सूक्ष्म पोषक तत्वों की उपस्थिति हो, ताकि पोषण स्तर में भी वृद्धि हो। अब देखें, हाल के वर्षों में सरकार ने पीडीएस में सुधार के उपाय अपनाए हैं, जिसमें एक उपाय है बायोमेट्रिक सत्यापन, जिसके अंतर्गत लाभार्थियों की बायोमेट्रिक पहचान की जाती है और पहचान सत्यापित हो जाने के बाद उन्हें सब्सिडाइज खाद्यान्न उपलब्ध कराया जाता है। अब सरकार के द्वारा यह जो बायोमेट्रिक सत्यापन का उपाय अपनाया गया है, इसका उद्देश्य है पीडीएस में लीकेज को कम से कम करना, मतलब उसमें मौजूद भ्रष्टाचार को कम करना। परंतु यह जो नई व्यवस्था है इसका नुकसान उठाना पड़ रहा है किनको? वृद्धों को और दिव्यांगों को, क्योंकि पीडीएस की दुकान तक इनकी पहुंच काफी सीमित हो जाती है। तो अब आवश्यकता किस बात की है? आवश्यकता इस बात की है कि पीडीएस में सुधार तो हो ही, लेकिन उसके साथ-साथ महिला स्वास्थ्य केंद्रित भी उसे किया जाए, और उसमें खासकर कौन? जो गर्भवती महिला है। उसके अलावा इंटीग्रेटेड चाइल्ड डेवलपमेंट स्कीम, जिसे कब प्रारंभ किया गया? 2 अक्टूबर 1975 को। तो इसके अंतर्गत पूरक पोषण की व्यवस्था हो ताकि जो बच्चे हैं उनका बहुआयामी विकास निश्चित हो सके। अंतर्राष्ट्रीय खाद्य नीति अनुसंधान संस्थान के रिपोर्ट के अनुसार ग्रामीण भारत में 4 में से 3 ग्रामीण संतुलित पोषण युक्त भोजन को प्राप्त करने में असमर्थ हैं। क्यों? इसलिए क्योंकि उनकी आय काफी सीमित है। तो अर्थ यहां पर यह है कि खाद्य अधिकार अर्थहीन हो जाता है अगर जनसंख्या का एक बड़ा भाग अल्पपोषित है, बौनेपन एवं कम वजन का शिकार है। तो इस प्रकार हमने ग्लोबल हंगर इंडेक्स जो लेटेस्ट जारी किया गया है उसके आधार पर हमने भारत में मौजूद जो खाद्य वितरण प्रणालियां हैं उसमें हमने कमियों को देखा, उसकी सीमाओं को देखा और उसमें क्या उपाय अपनाए जाने चाहिए उस पर भी हमने चर्चा की। चलिए अब हम बढ़ते हैं अपने तीसरे संपादकीय की ओर, जो हमारा तीसरा संपादकीय है जिसका शीर्षक है टिंकरिंग एट मार्जिन्स। इसका आधार क्या है? इसका आधार है यूरिया का अत्यधिक प्रयोग।
अब देखें 2010 ईस्वी में सरकार ने न्यूट्रिएंट बेस्ड सब्सिडी की शुरुआत की, जिसे उर्वरक विभाग के द्वारा इंप्लीमेंट किया जाता है। तो 2010 ईस्वी में सरकार ने न्यूट्रिएंट बेस्ड सब्सिडी की जो शुरुआत की थी, आखिर उसका उद्देश्य क्या था? उसका उद्देश्य था कि किसानों के द्वारा यूरिया का कम से कम प्रयोग हो। तो उसके लिए क्या किया गया कि यूरिया को छोड़कर फॉस्फेट और पोटास से संबंधित जो उर्वरक हैं उनके प्रत्येक ग्रेड, मतलब ग्रेड कैसे तय होगा, तो जो उर्वरक है उसमें मौजूद पोषक तत्व के अनुसार, तो जो प्रत्येक ग्रेड है उसमें वार्षिक आधार पर सब्सिडी की राशि तय कर दी गई। मतलब कि यहां पर सब्सिडी दिए जाने का प्रावधान रखा गया है, लेकिन इसके साथ ही साथ निर्माता, विक्रेता और आयातक फास्फेट और पोटास उर्वरक से संबंधित, तो इन निर्माताओं, विक्रेताओं और आयातकों को यह स्वतंत्रता दी गई कि वे फास्फेट और पोटास से संबंधित उर्वरक के एमआरपी को तय करें। तो कुल मिलाकर बात यहां पर यह है कि फास्फेट और पोटास से संबंधित जो उर्वरक हैं उसकी एक निश्चित मात्रा को किसान खरीद सकते हैं, वो भी नियंत्रित मूल्य पर। किसके अंतर्गत? न्यूट्रिएंट बेस्ड सब्सिडी के आधार पर। तो मतलब यहां पर यह है कि हर साल जो फास्फेट और पोटास से संबंधित निर्माता हैं, विक्रेता हैं और आयातक हैं, वो क्या करेंगे? वो एमआरपी तय करेंगे। तो मतलब यह कि साल दर साल एमआरपी में क्या होगी? बढ़ोतरी होगी और उसी आधार पर फिर सब्सिडी दी जाएगी इसके अंतर्गत। ठीक है, तो कुल मिलाकर यहां पर क्या देखा गया कि 2010 ईस्वी में सरकार के द्वारा जो न्यूट्रिएंट बेस्ड सब्सिडी की शुरुआत की गई, तो उसके अंतर्गत फास्फेट और पोटास से संबंधित जो उर्वरक हैं इनके मूल्य को बाजार आधारित कर दिया गया, जबकि यूरिया पर मूल्य नियंत्रण स्थापित रहा। इसका परिणाम क्या निकला वो देखिए। उसका परिणाम यह निकला कि 2009-10 से लेकर 2019-20 की इस अवधि में यूरिया खपत में देखें 26.7 मिलियन टन से बढ़कर उसकी खपत कितनी हो गई? 33.7 मिलियन टन। जबकि कुल उर्वरक खपत में बढ़ोतरी कितनी देखने को मिल रही है? 53.4 मिलियन टन से बढ़कर वो कितनी पहुंची? 61.7 मिलियन टन। अब इसका कारण क्या है? उसका कारण यह है कि अप्रैल 2010 से यूरिया के मूल्य में जहां 11% की बढ़ोतरी हुई है, वहीं अन्य उर्वरकों जिस पर कि प्रति टन सब्सिडी और वह भी पोषक तत्व आधारित जो सब्सिडी सरकार के द्वारा दी जाती है, उनके मूल्य में कितनी बढ़ोतरी हुई है? ढाई से चार गुना की बढ़ोतरी देखी गई उसमें। अब यहां परिणाम क्या निकला कि किसानों ने यूरिया के प्रयोग को बढ़ा दिया।
और स्थिति यह हुई कि एनपीके का जो आदर्श अनुपात या आदर्श स्थिति four is to two is to one होनी चाहिए, वह भारत में कितनी देखी गई? Eight is to three is to one. और उसका कारण यहां पर क्या है? उसका कारण है यूरिया का ज्यादा से ज्यादा प्रयोग होना। हालांकि हाल के वर्षों में सरकार ने सुधार के कार्य किए हैं और सुधार के कार्य देखें क्या है कि गैर कृषि उपयोग ना हो यूरिया का, इसके लिए नीम लेपित यूरिया का निर्माण किया जा रहा है। वहीं सही लाभार्थियों तक यूरिया की पहुंच सुनिश्चित हो, इसके लिए बापू प्रणाली को लाया गया। बापू मतलब बायोमेट्रिकली ऑथेंटिकेटेड फिजिकल अपटेक। और यह बात भी कही जा रही है कि सरकार आगे ऐसी नीति बनाने जा रही है जिसके अंतर्गत एक कृषि मौसम में सब्सिडी युक्त उर्वरक खरीद की ऊपरी सीमा तय हो। अब यहां महत्वपूर्ण यह है कि यह उपाय सब्सिडाइज उर्वरक बिक्री प्रणाली में मौजूद जो भ्रष्टाचार है उसको कम करने से संबंधित है। परंतु यहां सवाल यह है कि कृषि में कैसे उर्वरकों का प्रयोग विवेकपूर्ण ढंग से किया जा सके ताकि फसल उत्पादन में बढ़ोतरी के साथ-साथ मिट्टी की उर्वरकता भी बनी रहे। तो इसके समाधान के रूप में संपादकीय में जो बात कही जा रही है वह है कि यूरिया को भी एनबीएस के अंतर्गत लाया जाए। फिर यूरिया के एमआरपी को दो-तीन वर्षों में, मतलब अगले दो-तीन वर्षों में दस हजार रुपए प्रति टन तक बढ़ाया जाए। साथ ही साथ जो अन्य उर्वरक हैं उनको प्रति टन पंद्रह सौ से दो हजार रुपए सस्ता किया जाए। फिर आगे चलकर एनबीएस को समाप्त कर दिया जाए और एक समान प्रति एकड़ नगद आधारित सब्सिडी या सभी उर्वरकों की खरीद पर मिले। और अगर यह प्रक्रिया अपनाई जाती है तो इससे मिट्टी को मैक्रोन्यूट्रिएंट्स और माइक्रोन्यूट्रिएंट्स ये दोनों प्रकार के पोषक तत्वों की प्राप्ति होगी। तो इस प्रकार इस संपादकीय के माध्यम से हमने उर्वरकों के विवेकपूर्ण प्रयोग पर चर्चा की। देखते हैं आज का प्रश्न। प्रश्न है कि वैश्विक भुखमरी सूचकांक से संबंधित निम्न कथनों पर विचार करें। पहला, यह एक वार्षिक रिपोर्ट है और दूसरा, भारत में भुखमरी की स्थिति मध्यम स्तर पर है। सही विकल्प का चयन करें। ए केवल पहला, बी केवल दूसरा, सी पहला और दूसरा, डी इनमें से कोई नहीं। इसके साथ इस वीडियो को यहीं विराम देते हैं। फिर मिलेंगे नई जानकारी के साथ। नमस्कार।
Don't forget to like, share and subscribe to our channel and press the bell icon to never miss an update.